खुबसूरत दिखन लई औरतां दे कूल सब तो वधिया तरीका मेकप करनदा है मेकप करननाल हर एक औरत दी खुबसूरती नो चारचान लग जान दे हन दासद ये कि अपनी सरीरक स्रंचना अनुसार मेकप करना सब तो जरूरी हुनदा है क्योंकि जेकर सी इस गाल दत्यां दही रख दे ता मेकप थुबसूरत दिखान दी बजाय बजसूरत बना देन दा है मेकप कर दे समय आईलाइनर दी वर्तो करनी बहुत जरूरी हुनदी है जो अख्खा दी बनावत अनुसार करनी चाहिदी है अख्खा दी खुबसूरत दी अख्खा दी बनावत अनुसार आईलाइनर लगाउन दा तरीका अपनाणा बेहद महत्त पूरन हुनदा है जो ए पलका दी उच्ची वाले जगा तो लगाउना शुरू करो आईलाइनर इस विच अख्खा दी बाहरी की नार्या तो आईलाइनर लगाउना शुरू करना चाहिदा है इस तो ए लावा पलका दी सब्तो ची जगा तो आईलाइनर लगाउना शुरू करना वदिया होंदा है जही अख्खा विच मोटा आईलाइनर नहीं लगाना चाईदा नहीं ता अख्खा छोटी दिखन गया हेटले आईलाशिस अख्खा दे जही बनावट वालिया और ता वकरे पर कार दे आईलाइनर दी वर्तो कार सक दिया इस विच उपरी ते हेटली पलक नुए कठे लिया के अख्खा दे बारी खुंचया ते हलका जया आईलाइनर लगाना चाईदा है हेटले आईलाशिस नूँ आईलाइनर नाल कलर करना चाईदा है इस तरह थ्वाड़ी अख्खा खूपसूरत दिखन गया हेटले वल चुक आवली बनावत जिना और्ता दिया अख्खा दे बारी खंडे थोड़ी हेटले वल चुके हुनदे हन उनननू आईलाइनर लगान दे समय बारी खंडे te आईलाइनरणू चुक दे होई लगाना चाईदा है इसनाल थोड़ी अक्खा वड़ियां अते चमकदार दिखन गया अक्खा नू बड़ा दिखाऊं ली हेटले आईलैश विच आईलाइनर लगोना चायदा है उत्ते वल नू उठी होई यां अक्खा जही अक्खा वालियां औरता दे उपरी आते हेटली पलका विच अंतर होंदा है जही विच तुसी अक्खा दे बाहरी किनारियां दे उत्ते दी वल उठी होई आईलैश नाल लाइन खिचो आते लोवर लेश दे हलकी हथा नाल आईलैश लगाओ ब्यूरो रिपोर्ट सांज टिवी लोहे दिया लमारी नाल बच्चया ले लमारी अते सोफे दिनाल मिलेगा बच्चया लई स्टर्डी टेबल बिल्कुल फ्री फिर देर क्यूं हुने आउ बालाजी स्टील फरनीचर एंड वुडवर्क्स पलाही रोड फगवाडा साडे पूर नंबर हान 084 2292 बताली अठानवी साथ सो बाड जीरो ती जीरो शे स्तानवी साथ सो स्तानवी अकानवी आट सो इकी